हस्बंड काम नहीं करता, इसे वाइफ बहुत ही फ्रस्टेरेड हो जाती है, उसका फिर एक अफेर हो जाता है, यह जब बात हस्बंड को पता जलती है, तो आगी क्या होता है, यह हमारी आज की मुवी, हैपी एंड, जो 1998 की, एक कोरियन थ्रीलर मुवी है, यह एक बहुत ही अ एक्सक्लेशन स्टार्ट करते है, मुवी स्टार्ट होती है, और हमारी मेन कैरेक्टर, जिसका नामें चोई, किसी आदमी के पास आई हुई हम देख सकते है, यह उसके अपार्मेंट में छुपकर जाकर, उसके साथ इंटिमेट हो जाती है, जिसके साथ चोई है, यह हमारा और एक main character है इसका नाम है बियूम इंटीमेट होते वक्त बियूम उससे कहता है मैं तुम्हें कभी भी भुला नहीं सकता हूं वो अकेला रहता है जो उसे पसंद नहीं है इसके बाद हम चोये का husband जिसका नाम है CEO एक बुक स्टोर में देखते हैं बुक स्टोर इससे कंप्लें था उसे पसंद नहीं आई उनर से कहता है कि एक मिस्टरी है उसे रोमेंस नौवल पसंद है रोमेंस में भी इस तरीके के नौवल जो आदमें को रुला कर छोड़े ऐसे ही एक बुक पढ़ते बढ़ते सियो अपने बेटे का टेक यार में वेट करता है जब वो अपनी यंग अपने बेटे से भी सियोग को मिलवा दिया सियोग को आज फुटबॉल का मैच देखना था इसलिए वो जल्दी से घर पर आ गया अपने बेबी के लिए वो पाउडर मिल भी रेडी करता है इस पाउडर में जरा सी एंड्स थी तो उसने पूरा डबा ही बदल दिया यह यह बहुत क्रूशल सीन बन जाता है क्योंकि इससे हमें पता चलता है कि सियोग अपने बच्चे को कितना प्यार करता है इसके पैलल में ही चोई और बियूम अभी इंटिमेट हुए है बियूम को फोटोग्राफी अच्छी लगती है तो चोई के बहुत सारे फोटो उसके पास है तो यह अलबम देख रही थी तो उसमें उसका पुराना लेटर उसे मिला वो बियूम से गहती है तुमने इस लेटर को अब तक कंजर्व करकर रखा इससे हमें पता चलता है कि चोई और बियूम यह उसके शादी हो जाने से पहले एक दूसरे को जानते थे बियूम क तुम मेरे अपार्मेंट में आ सकते हो रात में चोई बहुत ही लेट घर पर आई तो सीओ उससे बात करना चाता था पर इसे वो इग्नोर कर देती है सुबह वो बहारा बनाती है इन्वेस्मेंट को लेकर हमारी मीटिंग चल रही थी रात में फिर उसने डिनर किया और वही केरियो के करने लग उसे टाइम का कुछ भी ध्यान नहीं रहा सीओ भी इस बात को जादा बढ़ाता नहीं आज कल सीओ का जॉब चला गया है तो अलग-अलग कंपनी में अप्लिकेशन देता रहता है आज भी उसने जिस कंपनी में अप्लाय किया था यहाँ उसका अप्लिक बेबी को लेकर घर पर आए तो इसफिव देख रहा था तो सीओ से कहती है कि अगर तुम फ्री थे तो बेबी को जाकर तुमें लेकर आना चाहिए था तो इस पर जाता ध्यान नहीं देता घर पर कॉल आता है उस्यों पिक अप करता है पर आगे से कोई आंसर नहीं कर रहा यहाँ पर जोई को लगता है कि उसे बियोम कॉल कर रहा था टीवी पर एक हार्टब्रेकिंग शो चल रहा था तो सियो इस पर बहुत रोता है जोई को अकिले ही बेबी को समालना पड़ रहा था तो इस पर वो जिट गए वो कहती है कि तुम बेबी का ध्यान क्यों नहीं रख सकते उसे आज काम करना था फिर से एक कॉल आया और यह को के लिए यंग ने किया था यंग भी यही तीवी शो देख रहे ही ती लिए हाटब्रीकिंग है सियो उसे कहता है कि बात करने के लिए एक बैड टाइमिंग है जो इस सियो को कहती है कि तुम एक्सपेक्ट करते हो कि मैं बहुत गुस्सा हो गया वो पारकिंग में आकर सब गुस्सा अपने गाड़ी की मैट्स पर निकाल देता है इससे गाड़ी की साफ सफाई भी हो जाती है यहाँ पर वो गाड़ी में एक रिसिप नोटीस करता है यह उसके लिए जरा अजीब है एक दिन जोए जब अपने ऑफिस में थी दोसे मिलने के लिए ब्यूम आया यह हैंग आउट कर रहे सियो चोई से कहता है आज कल तुम बहुत यह टायड लगती हो क्या तुम हमेशा अपने ऑफिस में फूट वेर नहीं पहन दिया इन क्वेस्टन से हमें पता चल जाता है इस सियो को अफशक है यह चोई का अफेर चल रहा है आज रात भी चोई ने काम का बहाना बनाया और ब्यूम के पास आ गए यहां जब वो आ रही थी तो उसे लगा यह ब्यूम के रूम में कोई लेड़की है वो जोर जो से दरवाजा खटखट आती है जब ब्यूम की नेवर बाहर आई तो उसे पता चला कि वो नेवर थी जो अपने घर में जा रही थी उसे मिस अंडरस्ट चाहते हैं कि ब्यूम में उसके लिए एक्स्टा टूदबेश लाया हुआ है इस चीज से वो गुसा हो जाती है वो चाहती है और उसमें कोई बींटमेंट ना रहे इस बात को लेकर उसने इनको कंफरेंट किया वियूम कहता है कि अगर तुम नहीं चाहती है तो मैं नहीं कर इसके बाद हम देखते हैं कि स्योग को फाइनली चाओ और वियूम के बारे में पता चल चुका है वो फिर वियूम के अपार्मेंट में पहुझ गया यहाँ पर वियूम ने चोई की जो भी सब फोटोज ली थी यह सब उसे दिखती है रात में घर आने के बाद उसने चोई से कुछ भी बात नहीं किया नेक्स जब वो बुक स्टोर जाता है तो आज रोमेंस नौवल नहीं पढ़ रहा आज वो मिस्टरी पढ़ रहा है चोई जब काम पर जाती है तो स्योग उसे देखता भी नहीं इस पर वो नाराज हो गई थी इस बार जब वो भीयूम से मिलने के ले आए तब वहाँ पर वियूम ने उसकी बेबी का केर करने के लिए एक किट लाया हुआ है चोई इस पर बहुत ही नाराज हो गे उसे कहती है मैं तुम्हें कहा था कैसा तुम्हें कुछ भी करना नहीं है वियूम को लगता है कि चोई को अब उसके साथ रहना चाहिए चो अच्छा डिनर टेवल पर वो से बात करती है कहती है आज कल में जैसे पहली हुआ करती थी वेसी नहीं रही उसका सब चीजों पर जादा अटेंशन नहीं है तो इससे वो सौरी कहती है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा अब वो फिर से एक अच्छी मदर और वाइव बनना चाहती है सियो कहता है सिर्फ हमारे बेबी का तुम अच्छे से खयाल रोखो उसे और कुछ भी नहीं चाहिए चोई सियो को कहती है कि तुम्हारे कोई रिलेटिव की डेथ हो चुकी है वो रिलेटिव वेंटी लेडर पर था यह बात सुनकर सियो घर से बाहर चला गया पर देख के अभी चोई से मिलना चाता है चोई उसे मना करती है और व्यूम कहता है कि तुम्हारे घर के बाहर ही हूँ चोई डर गी उसने कहा कि बिल्डिंग के बाहर एक कैफे है यही पर हम मिलते है अब वो अपनी बेबी खो उसके साथ नहीं लेकर जा सकती थी तो उसका क्या क्या जाए अपनी नीन के गोली का छोटा सा डॉसेज वो मिल्क में मिला कर इस बेबी को पिला देती है वियूम ने चोई से कहा कि मैं तुम्हें समझ नहीं पाता ऐसे मुझे छोड़ कर तुम कैसे जा सकते हो चुई कहती है कि मैं एक mother हूँ एक wife हूँ ऐसे कैसे मैं सब को छोड़ सकती हूँ वियोम कहता है कि जब तुम्हारी बेटी का बर्थ हुआ था तुमने hospital में कहा था कि हमारी बेटी बहुत ही beautiful है चुई कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तो में misunderstanding हुई हो गिए जब थोड़ी दिर में CEO घर पर आया तो बेबी की बॉटल पर उसने एंड्स को नोटिस किया चोई ने बेबी की बॉटल में नीम की गोली मिलाई हुई थी उसका ध्यान नहीं था तो खराब मिल्क पाउडर से ही उसने बेबी को दूद पिला दिया CEO जल्दी से भागता है और बेबी को हॉस्पिटल में एंड्मिट करवाता है डॉक्टर CEO से कहते है कि जादा कुछ वरी मत करो ये बच्चों में नॉर्मल होता है आपकी बेबी ठीक हो जाएगी इसके बाद ब्यूम और चोई को घर छोड़ने के लिए यह सब CEO ने देखा और वो बेल्डिंग में ही छुप गया CEO फिर अगले दिन अपने रिलेटिवस के फ्यूनरल पर जा रहा था CEO अपनी फ्रेंड यंग को उसे ट्रेन स्टेशन पर छोड़ने के लिए कहता है वो यंग के सामने ट्रेन में तो बैठा पर बाद में नीचे उतर गया वो फिर डारिकली ब्यूम के घर पर आता है घर में वो ब्यूम के हैस वेगरा ढूंता है यहाँ पर उसने एक चाको भी चोरी कर लिया जब चोरी घर पर आई तो उसे उसके न्यूड फोटो उसके बेडरूम में मिलते हैं वो बहुत ही डर गई वो बहुत ही डर गई और वो ब्यूम को कॉल लगा दिया कहती है तो उमने ऐसे फोटो मेरे घर में क्यों रखे है वियूम कहता है यह मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया अचानक से सियो चाको लेकर चोई पर हमला कर देता है बहुत ही वाइलेंटली उसने उसे मार डाला सियो फिर ट्रेन से फिर से ट्रावल कर खराता है इसका मतलब है उस पर कोई शक नहीं कर पाएगा नेक्स दे सियो की फ्रेंड यंग को देखने के लिए गई तो वहाँ चाओ की बोडी देखती है इसके बाद पुलिस सब कुछ इन्वेस्टिएशन करते है चाओ को जिस मर्डर वेपन से मारा गया है इस सियो ने वियूम के घर से चोरी किया था इसका मतलब है मर्डर वेपन पर वियूम के फिंगर प्रींट से चाओ के बोडी पर सियो ने वियूम के हैस भी प्ला इसके बाद बियूम को सजा होगे और थोड़े दिन बाद सियो फिल से घर में रहने लगता है अपनी घर का, अपनी बेबी का अच्छा सा खैल रखता है वो बातरूम में गया चाओ के उसने फोटोस देखे तो बहुत दुरोता है वो उसे फेसे याद नहीं करना चाता है तो उसकी सब पिक्चर्स वो जला देता है वो चाओ से बहुत ही प्यार करता था तो उसे अनफेथ फोल थी उसे रहा नहीं गया उसने फाइनली बियों में से रिवेंज भी ले लिया इसी तरीके से एक बहुत ही हार्टब्रेकिंग लव और रिवेंज की स्टोरी खतम हो जाती है गर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब भी कर दीजे और बेर नोटवेशन आइकों दापने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखें